Hello friends, welcome to MBBS admission hub. दोस्तों, आज हम इस वीडियो में admission in MBBS abroad के कंप्लीट प्रोसेस के बारे में डिस्कस करेंगे। अगर दोस्तों आप इस चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आपको इस तरह की जानकारी टाइम से मिल सके। चलिए स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, हर साल की तरह इस साल भी बहुत सारे स्टूडेंट abroad जाने की तैयारी कर रहे हैं, लेकिन उनको admission process in MBBS abroad and document required for MBBS abroad admission के बारे में जानकारी ही नहीं है। दोस्तों, सबसे पहले abroad में एडमिशन के लिए आपको कंट्री चूज़ करना होगा। उसके लिए दोस्तों मैं अगर आपको बता दूं कि MBBS abroad में दो तरह के कंट्रीज़ हैं। एक वे हैं जहां पर सिक्स इयर्स का MBBS कोर्स कराते हैं, उसके बाद एक साल की इंटर्नशिप इंडिया में आकर करनी होती है। उनमें से जो कंट्रीज़ हैं वो रशिया, यूक्रेन और अर्मेनिया आते हैं, जहां total duration of MBBS with internship seven years होता है। और दोस्तों दूसरे वे कंट्री हैं जहां पर MBBS course duration five years का होता है, उसके बाद वन ईयर इंटर्नशिप इंडिया में आकर करनी होती है। वे कंट्री हैं किर्गिस्तान, कजाकिस्तान, तजिकिस्तान, बारबाडोस एवं जॉर्जिया, जहां पर total MBBS course duration with internship six years का होता है। और इंडिया में भी दोस्तों MBBS course duration with internship साढ़े पाँच साल का होता है, जिससे कि किर्गिस्तान, कजाकिस्तान, तजिकिस्तान, बारबाडोस का कैरिकुलम लगभग इंडिया के जैसा ही है और मीडियम ऑफ इंस्ट्रक्शन भी इंडिया की तरह सेम है, इंग्लिश मीडियम। दोस्तों आप चाहे six plus one seven years या five plus one six years वाले किसी भी कंट्री से डिग्री लेकर आते हैं तो दोनों कंट्री की डिग्री जो है इंडिया में आने के बाद वो बराबर है। ऐसा बिल्कुल भी नहीं है सिक्स इयर्स वाला कोर्स फाइव इयर्स वाले कोर्स से अच्छा है या फाइव इयर्स वाला कोर्स सिक्स इयर्स वाले से बेकार है। इंडिया में दोनों कंट्री की डिग्री की वैल्यू इंडिया की MBBS की डिग्री के इक्विवेलेंट है। दोस्तों कंट्री चूज करने के बाद आपको रिलायबल कंसल्टेंसी की ज़रूरत पड़ेगी। एक ऐसी कंसल्टेंसी जिसका इस फील्ड में पुराना एक्सपीरियंस हो और उनके भेजे हुए स्टूडेंट इंडिया में सक्सेसफुली वर्क कर रहे हों और उसका कोई रिकॉर्ड ख़राब ना हो। तो इस तरह की कंसल्टेंसी चूज़ करने के बाद आपको अपनी सीट बुकिंग के लिए आपको स्कैन डॉक्यूमेंट सबमिट करने होंगे और कंसल्टी कंसल्टेंसी के कांटेक्ट में रहना होगा। उसके बाद आपके वीज़ा प्रोसेस के लिए आपको अपने ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स देने होंगे और जब आपका डॉ-, सारा डॉक्यूमेंटेशन प्रोसेस कंप्लीट हो जाएगा तो कंसल्टेंसी द्वारा आपको आपके चूज़ किए हुए कंट्री और कॉलेज में स्टडी के लिए भेज दिया जाएगा। दोस्तों इस प्रोसेस में अगर आपको कंट्री या कॉलेज चूज़ करने के लिए हमारी हेल्प की आवश्यकता पड़े तो स्क्रीन पर दिए हुए नंबर पर आप व्हाट्सएप या कॉल कर सकते हैं। हम आपको आपके लिए बेस्ट ऑप्शन चूज़ करने में आपकी हेल्प करेंगे। दोस्तों आज के लिए बस इतना ही, फिर मिलेंगे हमारे नए वीडियो में। तब तक के लिए नमस्कार।